ठीक है? तो photoshop की सेकंड क्लास है हमारी, है। पेज लेना मैंने कल बता ही दिया था आपको, ठीक है? दोबारा से एक बार देख लेना इसके अंदर। कल हमने किया था इसके अंदर आपका रेक्टेंगल वाला टूल, ठीक है? उसी का ही छोटा भाई या बहन कह दो आपका सर्कल है, एक ही बात है। क्या सीधा बॉक्स बनाना सही रहेगा? नहीं, कल मैंने बताया था कि आपको सीधा काम नहीं करना। पहले क्या करेंगे, आप लेयर पे आके देखो, यहाँ पे आपको बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है, पहले क्या लो, लेयर लो। लेयर लेने के लिए आपको मैंने यहाँ से बताया था कल आपको, और एक आर और तरीका बता रहा हूँ। देखो लेयर वाले बॉक्स में ही रहना है और यहाँ पे आपको बटन दिखाई देगा ये वाला, ठीक है, जो आपका लेयर लेने काम आएगा आपका। यहाँ से भी आप नई लेयर ले सकते हैं। आप कुछ क्या करते हैं, हिस्ट्री के अंदर है और यहाँ क्लिक कर देते हैं, ऐसी गलती नहीं, लेयर है तो लेयर में जाओ ना, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। नहीं तो अगर आपको इस चीज़ में कन्फ्यूजन है तो आप यहीं से लेयर ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। हमने लेयर ले ली, एक लेयर पे हमने बना दिया बॉक्स, सेम कल की तरह हमने इसमें क्या डाल दिया, कलर डाल दिया जो भी हमें पसंद आया। कंट्रोल डी के साथ क्या किया, अनसेलेक्ट किया। सर्कल बनाना, सर्कल बना दिया। सर्कल नहीं है, मैं तो मैंने कल भी बताया था, ये बॉक्स सर्कल भी कह सकते हो और आप इनको कटिंग टूल भी कह सकते हो। कल मैंने आपको कट करना भी सिखाया था इसी चीज़ के अंदर, आपको याद होगा, ठीक है। कटिंग टूल को हम कैसे कह सकते हैं जरा देखो। अच्छा, एक तो मैंने एक लेयर में बना दिए, ठीक है। अब ये देखो एक तरह से कटिंग करने के भी काम आ रहा है। बहुत बार क्या होता है कि हमें पूरा हिस्सा कटिंग नहीं करना होता, हम कहते हैं कि सर हमें इतना हिस्सा कटिंग करना है। ये लो, सेलेक्ट किया, कंट्रोल एक्स और कंट्रोल we. अब आप देख सकते हैं कि कट पेस्ट हो गया, ये एक सर्कल बन चुका है। अच्छा, इसको भी हम यहाँ से क्या करते हैं, कट पेस्ट कर लेते हैं ताकि ये तीनों के तीनों अलग लेयर पे हो जाए आपके, ठीक है। ये अलग लेयर पे हो गया, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया। ये सर्कल मैंने इसमें से काट के निकाला है और इसमें देखो, अब आप देखोगे तो उसमें क्या देख रहे हो, ये आर पार दिख रहा है, देख रहे हो, ये आप देख सकते हो इसके अंदर। तो कलर डिफरेंट होगा तो थोड़ा और अच्छा से आपको समझ में आ जाएगा चीज़ आपको, ठीक है। तो ये भी आपका जो है कटिंग के तौर पे भी काम आ गया। जैसे बॉक्स के अंदर से आपको सर्कल कट करके निकालना है तो बॉक्स किस लेयर पे है, इस पे है, इसी पे है ना, ठीक है। सेलेक्ट किया, आप चाहो तो डिलीट भी कर सकते हो, कंट्रोल डी। डिलीट करने से क्या हुआ, उसके अंदर का हिस्सा क्या हो गया, खाली हो गया, देख रहे हो, ठीक है। तो ये कटिंग के तौर पे भी आप क्या कर सकते हो, उनको यूज़ कर सकते हो। लेकिन कटिंग अगर आपको यहाँ से करने को मिल रही है तो आपको सिर्फ कैसे मिल रही है, या तो बॉक्स के तौर पे या कैसे मिल रही है, सर्कल के तौर पे। लेकिन अगर आप कभी कटिंग करना चाहो अपने कस्टम तरीके से, ठीक है, तो उसके लिए आप यूज़ करेंगे, किसका यूज़ करेंगे, यहाँ से पॉलीगन लासो टूल और एक आपका है पॉलीगन आपका लासो टूल, एक पॉलीगन लासो टूल, दो टूल आपको इसमें दिए गए हैं इसके अंदर, ठीक है। पहला सिंपल है, दूसरा थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, तीसरा और ज़्यादा अच्छा है, ठीक है ना। ये मैग्नेट वाला है, ये पॉलीगन लासो टूल है और ये आपका सिर्फ लासो टूल है। इसमें है क्या डिफरेंस बताता हूँ। जैसे आपको एरिया सेलेक्ट करना है तो ये आपने एक तो बॉक्स बना के सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। दूसरा आपको दिया गया इसके अंदर जो है एक तो आप बॉक्स बना के सिलेक्ट करो और एक आप सिलेक्ट करो पेन से या पेंसिल से, जैसे भी आप चाहो। तो इस वाले बटन के अंदर क्या है कि आप क्लिक को दबा के रखो और जैसे आपको जो बनाना है, जो भी सिलेक्ट करने के लिए बनाना है, आप छोड़ दो, ये आपका उतने क्या होगा, ड्रॉ कर देगा, ठीक है ना। एक तो से आप कह सकते हो कि जैसे आपको बॉक्स बनाना तो यहाँ से आप बॉक्स बना लेते हो, लेकिन आपको अगर कस्टम कुछ बनाना हो तो आप यहाँ से बनाएंगे, ये देखो ऐसे करके, ठीक है। और इसमें क्लिक को दबा के रखना पड़ेगा और जैसे आप क्लिक छोड़ेंगे अपने आप पूरा एरिया सेलेक्ट कर देगा। लेकिन जो ये वाला बटन है आपका पॉलीगन लासो टूल वाला, ये क्या करेगा, click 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 करके काम आएगा आपका, ठीक है। इसमें आप क्लिक क्लिक करके जहां भी आपका मन करे वहां आप छोड़ सकते हो, जैसे भी आपको अच्छा लगे। इसमें आपको क्लिक को दबा के रखने की जरूरत नहीं है इसके अंदर, ठीक है, समझ गए। और तीसरा जो बटन है वो आपका मैग्नेट वाला है, वो भी सेम आपका वैसे काम करेगा, ठीक है। लेकिन इसमें आपका ऑटोमेटिक सिलेक्शन ज़्यादा होता है, ये फोटोज वगैरह में ज़्यादा काम आएगा, मैं आपको उसके अंदर बता दूंगा फोटो के अंदर इसका कैसे कैसे क्या यूज़ करना है आपको, ठीक है। जूम कर रहा हूँ, ठीक है। अगर हमें लेयर लेनी हो तो मैंने आपको कल बताया था कि यहाँ से आप लेयर ले सकते हैं, ये आपके पास में लेयर आ गई, ठीक है। अगर लेयर डिलीट करनी हो, जैसे ये जो ऑब्जेक्ट है ये हमें डिलीट करना है, तो ये ऐसे डिलीट नहीं होगा, या तो आप एक काम करो उसको ऐसे करके जो है सेलेक्ट करके डिलीट कर दो, हो गया, लेकिन वो लेयर तो डिलीट नहीं हुई। आप डिलीट कैसे कर सकते हो, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि लेयर भी डिलीट हो जाए तो जिस लेयर को डिलीट करना है उस लेयर पे क्लिक करो और आपको लेयर के अंदर ही सेकंड से थर्ड ऑप्शन मिल जाएगा जिसका नाम है डिलीट लेयर। यहाँ से आप लेयर डिलीट कर सकते हो, या उस लेयर के ऊपर आप राइट क्लिक करो और आपको वहाँ पे भी ऑप्शन मिल जाएगा क्या, डिलीट लेयर का, ठीक है ना। हमें काफ़ी बार क्या होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का डुप्लीकेट बनाना होता है, ठीक है, या हमें कॉपी पेस्ट करना होता है, तो वो भी मैं बताता हूँ आपको। जैसे आपके पास में ये लेयर है या ये ऑब्जेक्ट है, हम कहते हैं कि यही आपके पास में जो है दो हो जाए, या इसकी अगर आप कॉपी करना चाहते हो तो आप जैसे करते हो वैसे करो, आपकी मर्जी है, लेकिन हम यहाँ पे कॉपी करेंगे लेयर टू लेयर। ये ऑब्जेक्ट आपका है, अगर आप इसकी कॉपी चाहते हैं तो आपको लेयर के अंदर ये ऑप्शन दिया गया है, सेकंड नंबर, इसका नाम है डुप्लीकेट लेयर। तो ये क्या करेगा, इसकी डुप्लीकेट ले आएगा और ये बिल्कुल एग्जैक्ट इसी के ऊपर ही लेके आएगा, ठीक है ना। तो अभी भी हम लेयर का सेटअप सीख रहे हैं, लेयर को लाना कैसे है मैंने बता दिया, लेयर को डिलीट कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया, लेयर का डुप्लीकेट कैसे बनाना है वो भी आपको मैंने बता दिया। आप अगर चाहो तो ज़रूरी नहीं आप इसका यूज़ करो, आप क्या करो वही सेम चीज़ सेलेक्ट करके कंट्रोल सी कंट्रोल वी, बात एक ही है, वो भी आपको ऑटोमेटिक उस पर लेके आएगा। लेकिन अब एक लेयर पे अगर छः ऑब्जेक्ट है तो आप छः को छः को सिलेक्ट नहीं कर सकते एक साथ में। आपको ऑब्जेक्ट का डुप्लीकेट बनाना है तो आप जैसे करते हो वैसे करो, लेकिन आपको अगर लेयर का डुप्लीकेट बनाना है तो क्या करेंगे, यहाँ से डुप्लीकेट लेयर, इसमें आपका पूरा का पूरा लेयर ही क्या हो जाएगा, डुप्लीकेट हो जाएगा आपका, ठीक है। अब आपको कभी फ्यूचर के अंदर, मैं यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर जाके पूरा बैक कर रहा हूँ, चलो पूरा अंडू कर दिया मैंने, ठीक है। आपको अगर कभी फ्यूचर के अंदर, जैसे हमने ये बॉक्स बनाया और इसमें हमने डाल दिया कलर, कंट्रोल डी दबा दिया सेलेक्ट करने के लिए, हम कहते हैं इसमें हमें दोबारा कलर करना है, ठीक है। तो दोबारा कलर करने के लिए आपको पूरा एरिया एग्जैक्टली सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो एग्जैक्ट सेलेक्ट करने में टाइम क्या होगा, वेस्ट होगा। अभी भी सेलेक्ट नहीं हुआ, हमने फिर से कोशिश की, अभी भी नहीं हुआ, तो थोड़ा बाहर हो गया, थोड़ा अंदर हो गया, तो उसमें बात नहीं बनेगी हमारी। हमें एग्जैक्ट अगर यही एरिया सेलेक्ट करना हो दोबारा से, तो इसके नीचे एक बटन दिया गया जिसका नाम है आपका क्विक सेलेक्टर टूल, या आप कह सकते हो मैजिक टूल। इसमें दो बटन आपको दिए गए, अभी फिलहाल यूज़ करना मैजिक वाला। मैजिक में क्या होगा, आपका एरिया वो दोबारा से एग्जैक्ट जो है सेलेक्ट कर लेगा, ना फालतू करेगा ना कम करेगा। इस बटन का नाम है, क्या नाम है, magic tool, magic wand tool बोलते हैं, लेकिन इसको मैजिक टूल कह सकते हो, बात एक ही है। ये दोबारा से एरिया को सिलेक्ट करने काम आएगा। जब एक बार आपका दोबारा एरिया सेलेक्ट हो जाएगा तो उसमें आप जो भी कलर वलर है वो आप डाल सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से, ठीक है ना। तो ये मैजिक टूल भी आप साथ साथ में करके चलना इसी के अंदर आपको, ठीक है। अब अगर आपको जरूरत पड़ती है photoshop के अंदर इमेज इंसर्ट करने की, तो क्या करेंगे, ठीक है, फाइल के अंदर जाना और कहाँ जाना, ओपन के अंदर जाना। ओपन में जाओगे तो फोटो, जैसे कि आपको सभी को पता है कि फोटोज जो मैंने रखी हुई है डी ड्राइव में रखी हुई है, लेकिन मेरे पीसी के अंदर मैंने रखी हुई है, आ, हमने इसमें थोड़ा सा अलग रखा हुआ है, लोकल डिस्क सी के अंदर ही रखा हुआ मैंने वॉलपेपर। बाकी सभी कंप्यूटर में डी ड्राइव के अंदर आपको पता ही है। हमने कोई फ़ोटो इंसर्ट करनी है तो हम यहाँ से फ़ोटो इंसर्ट कर सकते हैं, एक ही बात है, ठीक है। ये आपका पेज आ गया, ये आपकी फ़ोटो आ गई। कल ही बताया था दोनों साथ साथ देखने हैं तो उसको ऐसे आप ड्रॉ करके बाहर ले आओ, ये ये लो। अगर आप दोनों साथ साथ देखना चाहते हैं तो, नहीं तो आप ऐसे काम कर लो, मर्जी है आपकी। अच्छा, एक खास बात ध्यान रखना, जैसे आपने फ़ोटो जो इंसर्ट की है और अगर आपने फ़ोटो में ऐसे सेलेक्ट करके अगर आपने डिलीट कर दिया, ठीक है, एक बात हमेशा ध्यान रखना, अगर आपने कभी भी सेलेक्ट करके फ़ोटो के अंदर कुछ भी चेंजमेंट किया तो ये फ़ोटो ओरिजिनल है आपकी। आप जैसे फ़ोटो इंसर्ट करते ये फ़ोटो आप लेके आए हैं, ओपन किए, तो ये आपकी ओरिजिनल फ़ोटो है। आपने अगर इसमें कुछ भी चेंजमेंट किया तो ये आपकी ओरिजिनल फ़ोटो में चेंजमेंट होगा। अगर आपसे कभी हो भी जाए गलती से तो उसको क्लोज कर देना, इसको सेव मत करना, ठीक है ना। जैसे आप क्लोज करोगे तो आपसे पूछेगा येस और नो, तो उस टाइम पे नो कर देना। तो तरीका क्या है, तरीका ये है कि जब आप फोटो को कभी ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद में क्या करना, तरीका बताता हूँ आपको। जैसे आपने फोटो इंसर्ट कर ली, ठीक है, अब आप इस फोटो की सबसे पहले क्या बनाओ, डुप्लीकेट बनाओ, ठीक है। आपकी जो फोटो है वो कहाँ गई, फोटो हमारी पीछे चली गई, ये रही फोटो हमारी, इसको बंद कर देते हैं एक बार हम, ठीक है। अगर आप इसकी डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं तो आपको इमेज के अंदर एक बटन दिया गया है, ठीक है, डुप्लीकेट के नाम से। देखो कहाँ पे दिया गया, ये रहा आपका डुप्लीकेट। डुप्लीकेट पे क्लिक करो, ओके करो, ये इसका डुप्लीकेट आ गया। अब जो डुप्लीकेट है उसको रखना, जो ओरिजिनल उसको क्या कर देना, बंद कर देना। अब आपका काम किसमें होगा, डुप्लीकेट में होगा। तो कभी भी ओरिजिनल इमेज पे काम मत करना, ठीक है। अगर आप ओरिजिनल में काम करोगे तो नुकसान आपका होगा, आपकी ओरिजिनल फोटो क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी। बाकी एक दो तरीके और भी है जहाँ से आप फोटो इंसर्ट करेंगे तो आपकी ऑटोमेटिक डुप्लीकेट ही आएगी, ओरिजिनल नहीं आएगी, वो भी आपको मैं बता दूंगा इसके अंदर, ठीक है। तो एक बार बैठ के ज़रा इतना ट्राई करके देखो फिलहाल के लिए।